आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अपने Android TV में जिमेल अकाउंट कैसे अड़ करते है शुरुवात में हम अपने मॉबाइल का इंटरनेट डेटा आउन करेंगे और इसके बाद वाइफाई होट स्पोट भी आउन करेंगे इसके बाद Android TV को आउन करेंगे आपके Android TV में आपने पहले से हॉट स्पोट एड़ करके रखा है आपके मॉबाइल का तो इंटरनेट डेटा अपने आप कनेक्ट हो जाएगा चलिए देखते हैं Android TV को इंटरनेट कनेक्शन कनेक्ट हुआ है या नहीं दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मॉबाइल का इंटरनेट कनेक्शन वाइफाई से कनेक्ट हो चुका है यहाँ से बैक हो जाएंगे बैक होने के बाद Settings ऑप्ट्ण पर क्लिक करेंगे इसके बाद Accounts और Sign In इस ऑप्ट्ण पर क्लिक करेंगे यहाँ पर एक Gmail अकाउंट शो हो रहा है अगर हमें दूसरा अकाउंट एड़ करना है तो प्लस एड़ अकाउंट पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर Google सिलेक्ट करेंगे और OK प्रेस करेंगे इसके बाद Sign In पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर दो options दिखाई दे रहे है पहला option है Use Your Phone और Computer और दूसरा option है Use Your Remote हम यहाँ पर Use Your Phone और Computer option सिलेक्ट करेंगे इसके बाद हमने जो Android TV को Hotspot Connection दिया है वो Mobile लेंगे Android Mobile लेने के बाद हम किसी ब्राउजर में जाकर टाइप करेंगे androidtv.com.setup जैसे कि यहाँ पर TV स्क्रीन पर शो हो रहा है चलिए Chrome ब्राउजर में टाइप करते हैं androidtv.com.setup इसी पेज पर जो फर्स्ट नमबर पर साइट है android tv setup इसी साइट पर क्लिक करेंगे आपके android tv पर जो six digit वाला code दिया गया है उससे यहाँ पर एंटर करेंगे यहाँ पर थोड़ा wait करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको आपके android tv में जो gmail अकाउंट एड करना है उससे select करेंगे और इसके बाद यहाँ पर sign in पर क्लिक करेंगे इस तरह यह gmail अकाउंट आपके android tv में sign in हो चुका है दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं दुसरा gmail अकाउंट एड हो चुका है दोस्तों इस तरह आपमें जाना आपके android tv में gmail अकाउंट कैसे अड करते हैं अगर आपके android tv में से कोई एक gmail अकाउंट आपको remove करना है तो चलिए जानते हैं कैसे remove करते हैं जो gmail अकाउंट आपको remove करना है उसे select करेंगे और इसके बाद ok करेंगे ओके करने के बाद आप यहाँ पर option देख सकते हैं remove अकाउंट remove अकाउंट को select करके ok प्रेस करेंगे इसके बाद यहाँ पर भी ok select करके ok प्रेस करेंगे इस तरह आपका gmail अकाउंट remove हो जाएगा दोस्तो वीडियो अच्छी लगे हो तो वीडियो को like किजिए और अपने दोस्तों के साथ share किजिए कि आते हाँ में गते हैं वीडियो करेंगे